कहानियों की श्रृंखला में एक बार पुनः मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके समक्ष Geetashree की प्रसिद्ध कहानी Prashn Kundli लेकर उपस्थित हुई हूँ। यह कहानी tarot card reader पर आधारित है। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। कहानी सुनिए Prashn Kundli Vaidehi के स्वर में। प्रेम, खौफ, धोखा, दुनिया, रचना, सपना, बारिश, धूप, पृथ्वी, गीत, मंदिर, देवता, आशा। वह कागज पर लिखती चली जा रही थी। बस बस, मात्र पच्चीस शब्द लिखने हैं आपको अपनी पसंद के। जो शब्द मन में आ रहे हैं इस वक्त उन्हें आप लिखते चले जाइए। आशा तक आते आते वह रुक गई। हो गया। उसकी आवाज़ भर्राई हुई थी। ओके, आप अपना पेपर मुझे दे दीजिए। उसने शिवांगी के हाथ से वह पेपर ले लिया। पेपर लेते हुए शहर की सबसे बड़ी tarot card reader ने महसूस किया कि कागज़ नम था, चेहरा सर्द पड़ा हुआ। दिन भर बहुत लोग आते हैं उसके पास, सबसे ज़्यादा औरतें आती हैं, कुछ परिवार भी आते हैं। पति पत्नी का जोड़ा साथ कभी नहीं आया। आज पहली बार कोई स्त्री पति के साथ आई है अपने बारे में, अपने संबंधों के बारे में जानने के लिए। Tarot card reader Smita Durrani ने उसके पति को बाहर बिठा दिया था। वह अकेले में इस स्त्री से बात करना चाहती थी। पति के चेहरे से लगा कि वह भी यही चाहता था। वह बाहर अपने मोबाइल पर गेम खेलने में मशगूल हो गया। स्मिता ने स्त्री के जवान चेहरे को देखा। चेहरे पर सन्नाटा छाया हुआ था। भीतर किसी तूफान का साया या उसका वेग होगा जिसे वह रोके हुए होगी। रोज रोज ऐसे क्लाइंट को देखते समझते स्मिता आदी हो चुकी है। शिवांगी के लिए यह पहला मौका है जब वह तीनों काल पढ़ने वाली किसी समवयस्क दूसरी स्त्री के सामने बैठी है। अब तक अखबारों में तस्वीरें ही देखती आई है। सामने बैठी स्त्री का वह कमरा अगरबत्ती की खुशबू से महक रहा था और कोने में खुशबू वाला कैंडल धीमे धीमे जल रहा था। स्मिता के माथे पर लंबी बिंदी और आंखों में मोटे मोटे काजल और घुंघराले बाल उसे बाकी स्त्रियों से अलग लुक दे रहे थे।
शिवांगी को वहाँ का माहौल जादुई लग रहा था। बाहर से कोई शोर नहीं, अपने भीतर का शोर भी शांत हो गया था। वह अपनी बात साफ साफ सुन पा रही थी। उसके भीतर बहुत से सवाल थे जो अब साफ सुनाई दे रहे थे। उसे यहाँ भला लगा। सबसे मधुर तो स्मिता की मुस्कुराहट थी जो अबूझ पहेली की तरह उसे लगी। स्मिता ने ताश से कुछ लंबे चौड़े रंग बिरंगे कार्ड उसके सामने धर दिए। पहले ताश की तरह उसको फेंटा, फिर सामने रखते हुए उसमें से एक कार्ड उठाने को कहा। शिवांगी ने एक कार्ड उठाया और अलग रख दिया। फिर कार्ड फेंटा और उसमें से एक उठाने को कहा। यह क्रम दस बार चला। दस चुने हुए कार्ड को एक साथ अपनी हथेलियों में लिया और गौर से उन्हें देखने लगी। एक एक कर कार्ड देखती जाती, रखती जाती, फिर दूसरा, तीसरा। जैसे जैसे कार्ड देखती जाती, स्मिता का चेहरा जलता बुझता, कभी गंभीर होती तो कभी चिंतित दिखाई देती। शिवांगी गौर कर रही थी। उसके चेहरे के बदलते रंगों को देखकर उसके हृदय में भीतर भय की लकीर खिंच गई। नसों में कुछ चुभा। स्मिता ने कार्ड से चेहरा उठाया। उसकी आंखें बदल सी गई थीं। उनमें इतना तेज था कि शिवांगी ने आंखें झुका लीं। मैं जो कहने जा रही हूँ, हो सके तो आप कहीं नोट कर लें। शायद कुछ आप भूल जाएं और वो आपके काम की बातें हों। सो नोटबुक लाई हो तो नोट कर लेना बेहतर होगा। शिवांगी के पर्स में पेन तो है, नोटबुक नहीं। शिवांगी ने सोचा। स्मिता ने उसे सादा कागज़ पकड़ाया और उसे ज़रूरी पॉइंट्स नोट करने को कहा। कुछ भी कहने से पहले स्मिता भूमिका बांध रही थी। उसने पानी का ग्लास शिवांगी की तरफ बढ़ाया। जो पूछूंगी सच सच बताइएगा, छिपाएंगी तो मेरे लिए उपाय बताना मुश्किल हो जाएगा। शिवांगी ने ना में सिर हिलाया। उसकी धड़कन बढ़ गई थी। क्या पूछने वाली है? लगता है सब कुछ जान गई। पंडित जोशी और tarot card रीडरों से कुछ छिप नहीं सकता। पहली बार टैरो वाली से पाला पड़ा है। उम्र में ज़्यादा बड़ी नहीं दिखाई देती, बस हाव भाव वेशभूषा तिलस्मी बना रखा है कि कोई भी उलझ जाए इस माया जाल में। क्या आपके जीवन में कोई और है? क्या आप किसी और से प्यार करती हैं? बताइए, चुप मत रहिए। चुप रहेंगी तो कभी समस्या का निदान नहीं मिलेगा। बताइए, मैं किसी से नहीं कहूँगी। मुझ पर भरोसा कीजिए, ये मेरा पेशा है। मुझसे किसी का राज नहीं छिपता। हम किसी की बात किसी से नहीं बताते। यही हमारे धंधे की मोरालिटी है। बोलिए, फिर मैं आपको सारी बातें बताती हूँ। मैं आसानी से जड़ तक पहुँच पाऊंगी।
मैं तो कुछ और जानना चाहती हूँ। मेरे करियर और दाम्पत्य जीवन के बारे में बताइए। बहुत समस्याएं झेल रही हूँ। मैंने सोचा पहले आप बताएंगी, फिर मैं अपने बारे में बताऊंगी, लेकिन आप तो मुझसे ही पूछ रही हैं। आपको इन कार्डों से कुछ पता नहीं चला क्या? आपकी ज़िंदगी बहुत डिस्टर्ब चल रही है। ये कार्ड मुझे सब कुछ बता रहे हैं आपकी आपके बारे में। बस मैं आपसे पूछती जाऊं, आप हाँ ना करेंगी तो ट्रीटमेंट में आसानी होगी मुझे। शिवांगी चुप लगा गई। ये सब कुछ मुझी से क्यों कहलवाना चाहती है? बड़ी पंडिताइन बनती है, खुद बताए ना कि मुझे क्या समस्या है। सब कुछ मैं ही बता दूंगी तो ये अपनी तरफ से क्या बताएंगी? मन ही मन उधेड़ बुन में थी कि स्मिता की गंभीर आवाज़ गूंजने लगी। आपने जितने कार्ड्स चुने वे सब आपकी स्थिति की भयावहता की ओर इंगित कर रहे हैं। मैं एक एक करके आपकी ज़िंदगी की समस्याओं का खुलासा करती जाती हूँ। बीच बीच में आपको जो काम का लगे नोट कर लेना। ये रहा आपका पहला कार्ड। आंधी चल रही है, जंगल टूट रहे हैं। एक स्त्री तेज हवाओं से घिरी भाग रही है। ये तस्वीर बता रही है कि आप चौतरफा मुसीबतों से घुर घिर चुकी हैं। अकेली हैं आप और इनसे मुकाबले करने का साहस नहीं बटोर पा रही हैं। शिवांगी ब्याह कर ससुराल आ गई है। पहला कदम रखा ही था कि कोई कोकिल कंठी कूकी। बउआ जी क्या लाए हैं मेरे लिए? आज तो सब लुटाना ही पड़ेगा, बिना चुकाए गुजारा नहीं। और वह कंठ गा पड़ी। माई गे सुनिए छलियाई, सत्यम बाबू बड़ा धनिक। यह गाना उसे इतना भाया कि लगा घूंघट के भीतर से ही गा उठे। नई दुल्हन का वेश धरे कुछ तो लोक लिहाज निभाना ही पड़ेगा। ज्यादा दिन नहीं, कुछ ही दिन की तो बात है। सत्यम की आवाज निकली, बस बस अब अंदर तो जाने दो भाभी, आपके लिए दाई लाया हूँ, सेवा करेगी आपकी। जाइए, बड़े आए शहर की लड़की को हम कहाँ दाई बना पाएंगे जी, हम ही न बन जाएंगे। चलिए नेग निकालिए। इसी छेड़छाड़ के बीच शिवांगी का दिल धक से रह गया। दाई? यह पत्थर सीधे मर्म पर जाकर लगा। हम्म, दाई हूं मैं, ये भाभी क्या भला है। सत्यम कुछ भी बोल सकते थे, दाई क्यों बोले? यह शूल तब जो चुभा वह आज तक नहीं निकला। वह गंवई माहौल से जल्दी निकलकर जमशेदपुर और अब दिल्ली पहुंच गई। वो तो भला हो उसकी पढ़ाई लिखाई का, जिसने दाई बनने से बचा लिया, नहीं तो उस बड़े परिवार में भाभी जैसी कितनी बहुएं बूढ़ी सासों को तेल मलते मलते खुद ही बुढ़ा रही थीं। उन दिनों को न माहौल को अब वह याद भी नहीं करना चाहती। उसे अपने अतीत से नफरत होती है।
यह आपका दूसरा कार्ड। एक स्त्री नदी किनारे खड़ी है, नाव दूर दिखाई दे रही है। उसे उस नाव की ज़रूरत है, उस पार जाना चाहती है। उसकी पुकार नाविक तक नहीं पहुंच पा रही है। शिवांगी को गवई ससुराल से मायके वापस जाना है। सत्यम पटना वापस लौट आया है कुछ दिनों की बात कह के। बूढ़ी गंडक का पानी गांव में घुस आया है, आंगन तक में पानी भर गया। छत पर सबको शरण लेनी पड़ी है। मुख्य सड़क तक जाने का रास्ता डूब गया है। सारे संचार माध्यम ठप और कभी कभार आने वाली बिजली भी गायब। उसके मोबाइल का सिग्नल गायब, बैटरी खत्म। इतनी असहाय तो कभी नहीं हुई थी। वह पानी हेलते हुए ही गांव से भाग जाना चाहती है पैदल। सब मजे में हैं, छत पर बैठकर नज़ारा ले रहे हैं, रेडियो पर संगीत का आनंद लिया जा रहा है। वह किससे बात करे, किससे फरियाद करे? उसके और घर वालों के बीच अजीब सी संवादहीनता है। ये तीसरा कार्ड, जंगली जानवरों से घिरी एक झोपड़ी, इसके अंदर प्लीज बस करिए, अब मुझसे नहीं सुनना। आप मुझे लगातार डरा रही हैं, मैं यह सब सुनकर दहशत में मर जाऊंगी। मुझे मत बताइए ये सब, प्लीज। शिवांगी खिन्न हो उठी थी। आप बस मेरे कुछ सवालों के जवाब दीजिए, समस्या नहीं सुनना चाहती। तस्वीरें देखकर तो मैं भी इसकी व्याख्या कर सकती हूँ, लेकिन ये कार्ड तो आपने चुने हैं। ये कार्ड आपके सारे हालात बयां कर रहे हैं। छोड़िए ये सब, आप मेरी prashn kundli बनाइए प्लीज़। ज़्यादा नहीं, तीन सवाल हैं मेरे, बस उनके जवाब मिल जाएं यही काफ़ी है। आप prashn kundli बनाने में माहिर हैं, मेरे सवाल सुनिए। इतने से घबरा गई आप? अभी तो जो आपने कागज पर पच्चीस शब्द लिखे हैं उन सबकी व्याख्या बाकी है। ये कार्ड्स आपके अतीत और वर्तमान के बारे में बता रहे हैं और ये शब्द जो आपने अपने मन से लिखे हैं वे आपका भविष्य बता रहे हैं। फिर भी आप नहीं सुनना चाहती तो चलिए पूछिए, मेरा दाम्पत्य जीवन चलेगा या नहीं? बहुत तरह के इश्यूज हैं हमारे बीच जो कभी सॉर्ट आउट नहीं हो सकते। मेरी भी कुछ विवशताएं हैं, उनकी भी कुछ परेशानियां और डिमांड्स। हम बहुत उलझ गए हैं। हम जानते हैं कि हम एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते, फिर भी रहते हैं। हम दो तरह के लोग गलत तार एक साथ जुड़ गए हैं। हम एक दूसरे से प्यार करते हैं पर एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। आप हमारी टैरो कुंडली बनाकर देखिए, इस रिश्ते का क्या भविष्य दिखता है। मैडम, मैं यहीं तक तो पहुंचने वाली थी।
आपके कार्ड्स रीडिंग के थ्रू, पर आप में धैर्य नहीं। मैंने आपसे पहले ही कहा था थोड़ा वक्त लेकर आइएगा, हमें जड़ों में जाकर निदान ढूंढना पड़ता है। स्मिता मुस्कुराई। प्लीज़, शिवांगी गिड़गिड़ाई। मोबाइल साइलेंट मोड पर था। बार बार उसकी निगाहें स्क्रीन पर जा रही थीं। वहाँ लगातार कुछ नोटिफिकेशन आ रहे थे। शिवांगी को उन्हें देखने की बेचैनी भी हो रही थी। यहाँ से जल्दी मुक्त हो तो देखे। अपने भविष्य को लेकर चिंतित भी थी और यहाँ से भागने की आतुरता भी थी। उसने सोचा था कि फटाफट सवाल पूछेगी, सवाल के आधार पर prashn kundli बनाकर जवाब देगी। यहाँ तो ग्रंथ लिखवाने लगी बाबा। पहले आपको आपके लिखे शब्दों के मायने जल्दी से बता देती हूँ, यहीं से आपको जवाब मिलेंगे, ध्यान से सुने। प्रेम, आपका पहला शब्द है प्रेम। आप मूलतः प्रेमिल इंसान हैं, प्रेम करना जानती हैं, पर आपको उसी वेग से प्रेम मिलता नहीं। आपकी अपेक्षाएं उतनी ही चाहत पाने की हैं। आप छटपटाती हैं, प्रेम दिए जाती हैं, वापसी की उम्मीद में नहीं मिलता तो तुरंत वहाँ से विड्रॉ करना चाहती हैं, पर आप लौट नहीं पाती हैं। आप खुद को ही टुकड़ों में बांट लेती हैं। प्रेम आपके लिए देने पाने का बराबरी वाला काम है। उसी मात्रा में, उसी बेचैनी के साथ मिलना चाहिए। न मिले तो आप हिंसक भी हो जाती हैं। उपाय, मेडिटेशन कीजिए और कमरे में खुशबू वाला कैंडल जलाइए। अपेक्षाएं कम करें। हाँ, उसने अपने पति से प्रेम ही तो करना चाहा था, प्रेम हो जाता तो ठीक रहता, यहाँ करना पड़ेगा। शायद हो भी जाता, लेकिन पहली बार कदम धरते ही जो चूहलबाजियाँ सुनने को मिली, प्रेम होने की संभावना खत्म सी हो गई। प्रेम करने की ओर ध्यान जरूर गया। कुछ कानाफूसियाँ सुनी और चौकन्नी हो गई। बबुआ जी कहाँ करना चाहते थे ये शादी, वो तो फुलवरिया वाली चाची जी पीछे पड़ गई। लड़की पढ़ी लिखी है, कर ले, जरूरत पड़ने पर कमा भी सकती है। बड़की भाभी के कुछ और सपने थे जो चूर चूर। जब तक शिवांगी वहां रही, कोई मौका नहीं छोड़ा उन्होंने उससे काम करवाने और उसके पढ़े लिखे होने का गुरूर तोड़ने में। शाम की ड्यूटी लगा दी कि तसली धो, मिट्टी का लेवा लगाओ, मिट्टी का चूल्हा लिपाई करके आग जलाओ। गैस का चूल्हा सिर्फ सुबह जलेगा क्योंकि सबको जल्दी होती है। ससुर जी को आठ बजे ट्रेन पकड़कर हाजीपुर भागना पड़ता है। सुबह ही भात दाल भरपेट खा के निकलते हैं। सुबह भाभी संभाल लेती थी और शाम को मजे से छत पर रेडियो और गप्पे। वह भूल नहीं सकती कि उसने भाभी की पाबंदी के बाद भी एक शाम गैस चूल्हा जला लिया। झपटती हुई छत से भाभी उतरी और फटाक से नॉब बंद कर दिया। हटो तुम।
गैस फ्री नहीं आता, मुश्किल से एक सिलेंडर का इंतजाम हो पाता है, तुम उसके पीछे पड़ गई हो। खाना नहीं बनाना तो बता दो, हम कर लेंगे। अब तक तो हम ही कर रहे थे, तुम कुछ ही दिन तो हेल्प करोगी, करना तो हमें ही है। हम तो चूल्हे में ही खप गए जब से इस घर में आए हैं, चूल्हे भाड़ में ही लगे हैं। हमको कहाँ सुख की शहर में जाकर रहें, तुम्हारी तरह पढ़े लिखे नहीं है ना। लगभग दहाड़ते हुए भाभी ने चौके से उसे निकाल ही दिया। माँ जी आई, देखा और खिसक गई। अपने कमरे में फफक फफक कर रोते हुए उसने सोचा कि पति को बताएगी भाभी ने कैसे बदतमीजी की और मुझे यहाँ एक पल भी नहीं रहना, इनसे कोई रिश्ता नहीं रखना, हम यहाँ से दूर चले जाएंगे। तुम्हारे कहने पर कुछ महीने रह लिए, अब हमें चलना चाहिए। वैसे भी मैं गांव के लिए नहीं बनी हूँ। यह प्रेम करने की पहली सीढ़ी थी जिसे उसके पति को पार करनी होगी। पति उसे लेने तो आए, पूरा वृतांत सुना और पहली सीढ़ी क्या पार करते, पूरी सीढ़ी ही खींच ली। सड़ा समूह बनाकर बोला, सब जानता हूँ, देखो ये मेरी फैमिली है, तुम आज मेरे साथ इन्हीं लोगों की वजह से हो, तुम्हारी वजह से मैं इन्हें नहीं छोड़ सकता, चाहो तो तुम। बोलते बोलते बेड पर पड़े मोबाइल को उठाया, दीवार पर दे मारा। पति का यह रौद्र रूप देखकर वह दंग रह गई। मोबाइल कई भागों में बंटकर फैल गया था। कमरे से बाहर आवाज गई होगी। कुछ कदम दरवाजे तक आती जाती रहीं। उसके दिल को पहली और गहरी चोट लगी। भीतर कुछ चटकने की आवाज आई थी। तन से कोई लौ बाहर निकली, कुछ खाली खाली सा एहसास हुआ। भय की अनजानी लहर देह में दौड़ गई। खौफ। आप ऊपर से निडर दिखने की कोशिश करती हैं, पर आप भीतर से निहायत ही कमजोर और डरपोक हैं। डर का सामना करिए और जो काम करने में किसी से डर लगता हो, किसी अपने से छिपाने की नौबत आए, वो काम मत करिए। डरपोक न होती तो क्या चुपचाप यूं किसी अजनबी लड़के से शादी कर लेती? उसने मोबाइल के दौर में प्यार किया था और फेल हो गई थी। वो तो शुक्र था कि सिर्फ मैसेजों के आदान प्रदान हुए थे, खत लिखे होते तो वापस कैसे लेती। मैसेज डिलीट किए और सिम कार्ड बदल दिया। बस कसक बची रह गई थी। सोचा था जो मिलेगा उसी से प्यार करेंगे, जैसे उसकी माँ ने उसके पिता से किया होगा, भाभियों ने भाइयों से, दीदियों ने जीजाओं से। धोखा।
आप किसी मामले में धोखा खा सकती हैं, बेहतर हो सजग रहें, लोगों को पहचानना सीखें। और क्या आप इस धोखे को स्पष्ट कर सकती हैं? शिवांगी ने बीच में टोका। भीतर ही भीतर वह सिहर गई। धोखा देने के नाम पर नहीं, धोखा खाने के नाम पर। कितनी बार धोखा खाएगी शिवांगी जी? स्मिता की गंभीर आवाज़ उस खुशबू वाले कमरे में गूंजी। ये तो आप बेहतर जानती होंगी, मुझे बस धोखा दिखाई दे रहा है। ये आपके चुने शब्द हैं जो धीरे धीरे आपकी ज़िंदगी के पन्ने एक एक कर खोल रहे हैं। शिवांगी के चेहरे पर उलझन की रेखाएं उभरी। उसने तो जो शब्द ध्यान में आते गए बिना सोचे समझे लिख दिए। उन शब्दों से उसके जीवन के पन्ने खुलेंगे, कहाँ सोचा था। ये कार्ड देख रही हैं ना आप, द क्वींस ऑफ कप्स आपकी राशि का कार्ड है। मकर राशि है आपकी। मकर राशि के जातक खुद को प्यार करना तथा स्वीकार करना सीखें। आर्थिक रूप से मजबूत किसी व्यक्ति से मुलाकात होगी। बेशक आप अपनी भावनाएं व्यक्त नहीं कर पाएंगे, पर रोमांस और सकारात्मकता के लिए यही उचित वक्त है। स्मिता अचानक शब्दों की व्याख्या बंद करके राशि के कार्ड पढ़ने लगी थी। शायद शिवांगी की ऊब की वजह से बीच में परिवर्तन जरूरी लगा होगा। शिवांगी के भीतर रोमांस शब्द अटक गया था। कितना सही प्रेडिक्शन है रोमांस पर। कहाँ? हवा में, तारों में, मोबाइल में, कहाँ है? उसे ही ढूंढ रही है अब तक। स्मिता की आवाज़ आ रही है, आप सफलता के करीब हैं। कोई परंपरा विरोधी काम करना चाहती हैं। कठिन मेहनत का उत्तम फल मिलेगा। जीवन साथी की समस्याओं को लेकर परेशान रहेंगी। अपने आत्मविश्वास को कम न होने दें। बहुत उथल पुथल दिखाई दे रही है। आपका लिखा बस एक आखिरी शब्द है आशा। इसका दामन कभी न छोड़िएगा। आप विपरीत परिस्थितियों में भी उम्मीद का सिरा नहीं छोड़ती। यह बहुत पॉजिटिव बात है आप में। आपके लिखे शब्द आपकी मनोदशा जाहिर कर रहे हैं। खुद को संयत करके कुछ उपाय करें, कहीं लिख लें उपाय ताकि याद रहें। मेरे सवालों का जवाब नहीं मिला मुझे। आप सीधे मेरी prashn kundli बना दें। मुझे मेरे कुछ सवालों का जवाब दे सकें तो बेहतर। बहुत बेचैन मनोदशा में आई हूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा जिंदगी किधर ले जा रही है। बस मैं सैलाब में बहती चली जा रही हूँ। मैं बहुत संदिग्ध हो गई हूँ, अपने ही घर में, अपनी ही नज़र में। आपको मेरे पास नहीं, किसी मैरिज काउंसलर के पास जाना चाहिए। सारे कार्ड समेटते हुए वह मुस्कुराई।
कमरे में अगरबत्ती की महक कुछ कम हो गई थी। सामने वाले टेबल पर अगरबत्ती की दो समानांतर रेखाएं जो उसके राख से बनी थीं दिखीं। बीच बीच में लाइन टूटी हुई सी थी। दोनों की नज़रें उधर एक साथ गईं और लौटी भी साथ। दोनों आंखों से राख की अदृश्य परतें झर रही थीं। क्या आपके पास मेरे सवालों के सीधे जवाब नहीं? फिर मुझे अर्चना ने आपके पास क्यों भेजा? आप तो रिलेशनशिप एक्सपर्ट मानी जाती हैं, कुछ तो जवाब होगा आपके पास। आप समझी नहीं, हमारे कहने का एक तरीका होता है, हमने बता दिया, समझदार को इशारा काफ़ी है। अगर आप धैर्य रखती तो सारे शब्दों के अर्थ बताती, जिससे आपकी ज़िंदगी ज़्यादा स्पष्ट हो सकती थी। मैंने उपाय भी बताया आपको। मेरा दाम्पत्य जीवन वह खतरे में है। मेरे पति को मुझसे बहुत प्रॉब्लम, मैं कहीं नहीं जाती, कुछ नहीं करती, फिर भी हर समय मुझ पर संदेह की दृष्टि गड़ी रहती है, जैसे दो आंखें हमेशा मेरी निगरानी कर रही हों। मुझे अपनी सांसों का भी हिसाब देना पड़ता है। शिवांगी के सवाल जैसे बेताल की तरह लटके हुए थे उस सुगंधित कमरे में। स्मिता उसे बोलने देना चाहती थी। अब वह tarot card reader से एक सामान्य स्त्री में बदल चुकी थी, जो ध्यान से दूसरी स्त्री का दर्द सुन और बांट लेना चाहती हो। सामने वाली स्त्री अब उसके लिए क्लाइंट नहीं रह गई थी, जिससे उसे मोटी फीस वसूलना था। वह सचमुच द्रवित हो रही थी। इसे लगा इस स्त्री को सहारे की ज़रूरत है, जो अपने ही संस्कारों से जूझ रही है और बाहर निकलने को छटपटा रही है। संस्कारों की कैद से मुक्ति आसान नहीं होती। स्त्रियों के लिए कई बार उम्र कैद साबित होती है। उसे भी तो उन संस्कारों से निकलने में बहुत वक्त लगा। जैसे कभी वह अपनी पहली कैद में छटपटाया करती थी। कितना हंगामा मचा था जब उसने सोमेश से कहा था, मैं एनसीओ सेक्टर ज्वाइन करना चाहती हूँ, मैं एनजीओ सेक्टर ज्वाइन करना चाहती हूँ। जैसे उस पारंपरिक घर में बम फूटा हो। सोमेश ठाकुर समेत सबका चेहरा ऐसे बना जैसे इंडिया गेट पर कैंडल मार्च में हिस्सा लेने आए हों। सासू माँ ने कहा, कोई और नौकरी कर लो, टीचिंग जॉब सबसे सेफ लगती है। ये गली मोहल्ले में घूमने वाली नौकरी होती है क्या कोई? सोमेश चुप रहा। स्मिता ने मौन स्वीकृति समझकर कदम उठा लिए। आए दिन बेतरतीब से कुछ झोला छाप लोगों का घर आना जाना शुरू हुआ और कलह भी शुरू हो गई। तमाशा तो तब हुआ जब उसे किसी सेमिनार में प्रेजेंटेशन देने के लिए बेंगलोर का इनविटेशन आया। चहकती फहकती घर पहुंची। वही हुआ जिसका डर था।
टूर को लेकर बहस शुरू। सोमेश की अपनी दलीलें थी, स्मिता की अपनी। तभी उसका कलीग सुकेश टपक पड़ा। पूरे मुद्दे की पीपीटी फ़ाइल बनाकर पेन ड्राइव में ले आया था। गदगद स्मिता ड्राइंग रूम में सुकेश से लहराती हुई मिली। सोमेश वहीं आकर बजर गया और उसका विद्रोही मन भड़क उठा और बिना आगा पीछा सोचे सुकेश का हाथ थाम कर घर से निकल पड़ी। यह सब भूल बैठी थी, फिर कोई उसकी छाया सी स्त्री सामने बैठकर जख्म हरे कर रही है। भीतर में कहीं दर्द चिलक उठा। यह दर्द सोचने का वक्त नहीं, उसके सामने एक केस है जिसे उसको हल करना है। किसी अंधेरी गहरी गुफा से बाहर आई, बहुत बेदम सी आवाज़ में आई, जैसे गुफा की पथरीली भुजाओं ने जकड़ रखा हो। ऐसी नौबत क्यों आई? पाँच साल ही तो हुए हैं आपकी शादी को। इतनी जल्दी रिश्ता कॉम्प्लिकेटेड कैसे हो गया? खुलकर बताइए तो शायद मैं कुछ समझा पाऊँ आपको। स्मिता जी, वह फफक पड़ी। अरे रे, आप रोइए मत, सब ठीक हो जाएगा, सब आपके हाथ में है। सच में मैं आपके लिए प्रे करूँगी, कुछ उपाय बताऊंगी, आप घर जाकर करना। और सबसे बड़ी बात कि आप इस रिश्ते को जरा टैक्टफुली हैंडल करो। पति से टकरा कर घर में आप सब कुछ हासिल नहीं कर सकती। उन्हें या तो प्यार से बस में करें या मूर्ख बनाएं, आपको रास्ता चुनना है। स्मिता के भीतर से कोई और चतुर स्त्री है जो समझा रही है। उसने शिवांगी की हथेली थाम ली। गरम गरम आंसू उस पर टपकते रहे। आंसू नहीं, घुटन के कतरे थे जो टूट टूट कर गिर रहे थे। बूंदों की गरमाई से दर्द की तीव्रता का पता चलता है कई बार। स्मिता ने कितनी ही स्त्रियों के आंसू संभाले हैं अपनी हथेलियों पर। उसके क्लाइंट ज़्यादातर स्त्रियां ही हैं, अकेली आती हैं और घरेलू समस्याओं के लिए उपाय पूछकर जाती हैं। उसके पास आने वाली स्त्रियों में ज़्यादातर प्रौढ़ होती हैं, पैंतीस पार, जिनकी सिर से शादी का हैंगओवर ख़त्म होने लगता है और रिश्तों में टकराव शुरू। सब के सब चाहती हैं या तो पति उनके वश में हो जाए या उनकी हर बात माने। कुछ पति के विवाहेतर संबंधों को लेकर तबाह रहती हैं कि कैसे वापस उन्हें अपनी तरफ मोड़ लें। बेवफा पतियों को अपनी तरफ मोड़ने की इच्छुक स्त्रियों की अच्छी खासी तादाद होती है। यह स्त्री तो सबसे अलग दिख रही है और उम्र भी ज़्यादा नहीं दिख रही है। वह उसे बोलने देना चाहती है ताकि मवाद फूट कर बह निकले।
यह भी एक किस्म की थेरेपी है जिससे खुद स्मिता को बड़ी राहत मिलती है। पर क्या स्मिता कहीं और रोने जाती है? नहीं। उसकी देह क्षण भर को तनी। शिवांगी की समस्या कुछ पल के लिए फिर ओझल हुई और अपनी जिंदगी फ्रेम दर फ्रेम घूमने लगी। नहीं, वह रोने धोने में यकीन नहीं करती। टैरो विधा जानते हुए भी उसकी जिंदगी में क्या हुआ? खुद अपने लिए कुछ उपाय कर पाई क्या? स्मिता जी, आप कहाँ खो गई? शिवांगी चुप हो चुकी थी। वह हैरान सी स्मिता के चेहरे पर तनाव की रेखाओं को बनते मिटते देख रही थी। नसें फूल उठी थी, लगभग तमतमा उठा था पूरा चेहरा। हाँ, sorry, I am so sorry, कहीं खो गई थी। नथिंग टू वरी, यही कुछ ख्याल आ गया, वही जिंदगी का सवाल आ गया। शिवांगी ने दूसरी लाइन पूरी की और दोनों हंसे, फीकी और बदरंग हंसी। दोनों में से कोई न कोई सवाल पूछने लायक बचा, न जवाब देने लायक। अजीब मोड़ पर वह पल ठिठक सा गया। स्मिता उठी, फिर से अगरबत्ती जलाई। जैस्मीन की खुशबू फिर से फिजा में तैरने लगी। स्मिता संजीदा दिख रही थी और शिवांगी सामान्य हो रही थी धीरे धीरे। आप कोई फैसला क्यों नहीं ले लेती? आपके पास वक्त है, उम्र है, पढ़ी लिखी हैं, क्यों सहती हैं ये सब? आपके सवालों के जवाब हमारी विधा में नहीं, आपके पास ही हैं। सब कुछ आपके हाथ में, फैसला आपको लेना है, या तो इस पार या उस पार। वह चुप रही। आप उन्हें लेकर किसी मैरिज काउंसलर के पास जाइए, शायद सब लाइन पर आ जाए। हो सकता है उन्हें आप पर शक हो, गलतफहमी हो, दूर हो जाएगी। आप दोनों में बात होती है ना? नहीं, संवादहीनता की स्थिति है। जब भी बात होती है लगता है काट खाएगा। मैंने फिर बातचीत कम कर दी है। गाली उसकी जबान पर रहती है, तोड़ फोड़ रोज की बात। कितनी बार मेरा मोबाइल तोड़ चुका है, कई बार मोबाइल छुपाकर साथ ले जाता है, पता नहीं क्या चेक करता है। दो दो दिन तक मेरा मोबाइल लिए फिरता है। उसकी वजह से मैंने फेसबुक अकाउंट तक डीएक्टिवेट कर दिया है। अब ले दे के दुनिया से जुड़ने का एक ही साधन बचा है मोबाइल। वह भी हमेशा संकट में रहता है। घर आता है तो कांप उठती हूँ, डर से मोबाइल छूती नहीं, पता नहीं कब रिएक्शन हो और उसे तोड़ दे। मारपीट भी करते हैं क्या? नहीं, मुझ पर कभी हाथ नहीं उठाया, पर चीज़ों को तोड़ते समय चेहरे पर जो भाव रहता है वह मैं समझती हूँ। हर चोट मुझ पर पड़ती है, वह मेरे लिए होती है। आपकी सेक्स लाइफ कैसी है? सीधे पूछे गए इस प्रश्न से वह थोड़ी सकपकाई।
जवाब दे या न दे? कुछ पल ठिठकी स्मिता ने टोका, कोई जल्दी नहीं, सोचकर जवाब दें, जरूरी है, तभी किसी नतीजे पर हम पहुंच सकते हैं। बिल्कुल न के बराबर, वह हाथ नहीं लगाता। मैं छूती हूँ तो कहता है, मूड नहीं, थका हुआ हूँ, सो जाओ। फालतू तंग मत करो। डॉक्टर ने इलाज शुरू किया और उसका कोई फ़ायदा न हुआ। कैसे होगा जब वह इंसान कुछ करेगा ही नहीं। रात को इतनी गहरी नींद सोता है कि पता ही नहीं चलता बगल में उसकी पत्नी किस दुख में कराह रही है। सारी सारी रात नींद नहीं आती, हजारों सुइयां चुभती हैं रात भर। उसके घर वाले मुझसे दस सवाल पूछते हैं, बच्चा क्यों नहीं करते? क्या बताऊं कि तेरा बेटा, तेरे बेटे के पास टाइम नहीं, बहुत बिजी है, पूरी सॉफ्टवेयर कंपनी उसी के दम पर चलती है। नींद में भी वही बड़बड़ाता है। नींद में कभी मुझे छूता है जैसे लैपटॉप का कीबोर्ड छू रहा हो। शिवांगी सब कुछ उगल रही थी दांत किटकिटाते हुए। गाल पर इंद्रधनुषी रेखाओं की परछाइयां उभर कर लोप हो गईं। अच्छा, फिर कैसे चलता है घर? दो ही लोग हैं आप लोग, कैसे रहते हैं उस घर में? आपको बताऊं, मैं भी गुजरी हूँ इस सिचुएशन से। मैंने लांग दी चार दीवारी, पिता की पसंद को ठुकरा आई। दूसरा ऑप्शन मैंने खुद चुना, वहाँ भी फेल हुई, उसे भी छोड़ आई। अब मैं थर्ड ऑप्शन के साथ हूँ, इसे मैंने थाम रखा है मजबूती से। इसके बाद मुझमें फैसले लेने का दम नहीं। भगवान की दया से अब सब ठीक ठाक चल रहा है, टचवुड। उसने लकड़ी की मेज छू ली और राहत की सांस ली। आपने तीन शादियां की? उसकी आंखें फैल गई। स्मिता मुस्कुराई। सवाल पूछते हुए कितनी मासूम सी यह स्त्री चौंक रही है, जैसे इसने कभी किस्से कहानियों में न पढ़ा हो इतनी शादियों के बारे में। शायद एलिजाबेथ टेलर का नाम नहीं सुना होगा, अधिकतम शादी का रिकॉर्ड बनाने वाली स्त्री। ओह गॉड! कुछ पल के लिए वह भूल गई कि क्या क्या बके जा रही थी उस अजनबी स्त्री के सामने। हालांकि बकने के बाद खुद को कुछ हल्का ज़रूर महसूस कर रही थी। अब हैरान होने की बारी उसकी थी। बड़े शहरों में कितनी आसानी से औरतें तीन शादियां कर डालती हैं। हमारे हाजीपुर में तो कोई लड़की सोच भी नहीं सकती जब तक कि पति उसे तलाक न दे दे या वह विधवा न हो जाए। पुनर्विवाह इन्हीं दो स्थितियों में संभव है।
कपड़े की तरह पति बदलने का ख्याल ही बड़ा डरावना लगा उसे। गुड्डे गुड़िया का खेल नहीं है कि मामूली सी लड़ाई पर दोनों को अलग कर दिया करते थे। बचपन में यह खेल खूब खेला, तब कहाँ सोचा था कि जिंदगी उसे इस मोड़ पर ले आएगी। यहाँ तो शादी बचाने की चुनौती जान को लगी है, उसे फेल नहीं होना है। बिस्तर पर पड़ी असहाय बूढ़ी माँ की आखिरी ख्वाहिश उसके सपनों में भी दीमक की तरह लग गई है। वह नोचना चाहती है, पर दो बूढ़ी आंखें गड्ढे में फंसी हुई पुतलियां फड़फड़ाने लगती हैं, जैसे बुरी खबर सुनते ही शांत हो जाएंगी हमेशा हमेशा के लिए। उन आंखों के लिए वह अपना शेष जीवन होम कर देगी। क्या कभी गुड़िया की तरह अलग कर पाएगी खुद को? नहीं, बार बार शादी नहीं, फिर फिर पति नहीं, फिर से गृहस्थी नहीं, फिर कोई नया मर्द, नया बिस्तर, नए तरह से वह खुद को किसी के सामने नंगा करना। क्या वही पहली कोमलता दे पाएगी कभी? वह तो सूख गई है। कहाँ से लाएगी वह द्रव्य जो रिश्तों को तरल बनाए रखता है? नहीं, अब नहीं, जुआ नहीं खेलना। अगर इसके ठीक होने की कोई संभावना बची है तो उम्मीद बांधकर बुरा वक्त निकाल देगी, नहीं तो सवालों की सूली पर बार बार अटक जाती है। मैं कभी अपनी ज़िंदगी को एक्सपेरिमेंटल नहीं बनाऊंगी। मैं इतनी मजबूत हूँ कि अकेली राह चुन सकती हूँ। उन बूढ़ी आंखों को भरोसे में लेकर, उनकी रोशनी में मुझे तीन पुरुषों की ज़रूरत नहीं। स्मिता, तुम तो अभी भी घर, पति जैसे भ्रामक शब्दों में उलझी हो। तुम बिना पुरुष के रह सकती थी? क्या तुमने इतने प्रयोग किए? क्यों किए? क्या पुरुष के बिना तुम्हारी जिंदगी नहीं चलती? आह, मुंह से कराह निकली। वह तो उपाय पूछने आई थी, शायद टोना टोटका से काम बन जाता। पूनम ने तो यही समझाया था कि स्मिता बहुत अच्छी टैरो रीडर है, भविष्य भी बता देगी और उपाय भी। बता तो रही है, संकेत भी दे रही हैं जो उसकी सोच और चाहत के ठीक उल्टा है। वह तो बस इतना चाहती थी कि पता चले ग्रह दशा कब साथ देंगे और दाम्पत्य जीवन की दशा दिशा बदलेगी या कभी नहीं। स्मिता ने उसके हाथ से उसका मोबाइल लिया और उसमें से कुछ ऐप डिलीट करने लगी। क्या कर रही हैं आप? मत करना प्लीज़। उसने अपना मोबाइल झपट लिया और उठ खड़ी हुई। देखना, आपकी आधी समस्या खत्म हो जाएगी। थोड़ा उन पर कंसंट्रेट करिए। जब आपको लेकर यहाँ तक आ सकता है, इतनी देर तक बैठ सकता है, तो कुछ भी कर सकता है। वो मर्द क्या जिसे आप जैसी हसीन औरत कंट्रोल ना कर सके। अपने खोल से बाहर निकलो यार।
या be ready for second option. मैं आपकी तरह अपना सुख विकल्पों में नहीं तलाशूंगी। मुझे बार बार मर्द बदलने की ज़रूरत नहीं, मुझे ऐसी सलाह की ज़रूरत भी नहीं। मैं खुद को सहेज संभाल सकती हूँ। जब मैं आपके पास आई थी तब तो टूटी हुई बिखरी हुई ज़रूर थी, पर लौटते हुए वैसी नहीं रही। हम सारा सुख एक ही जगह तलाशते रहते हैं, उम्मीद का सारा बोझ एक ही रिश्ते पर डाल देते हैं। हम उसे अपने हिसाब से ढालना चाहते हैं, नियंत्रित करना और होना चाहते हैं। हम जिंदगी को उसकी विराटता में देख ही नहीं पाते। मैं तलाश करूंगी उसकी। और हाँ, आप जो ऊपर प्रेम और धोखे की बात कर रही थी, वह परस्पर होता है। दोनों जुड़े हैं आपस में। धोखा खाने वाले धोखा देते जाते हैं, प्रेम पाने वाले प्रेम करते नहीं, प्रेम देने वाले प्रेम पाते नहीं। यहाँ डुएट परफॉर्मेंस नहीं होता। जिंदगी बेसुरे संगीत में बदल कर रह जाती है। अब विवाह बचाने या गंवाने में मेरी कोई दिलचस्पी नहीं रही। मैं इस गुलाम मंडी में अपने लिए कोई जगह नहीं देखती हूँ। जिन्हें ऑप्शन की तलाश हो वे करें, उनकी हिम्मत की दाद देती हूँ। वे नहीं जानती कि चाहे कितनी बार ऑप्शन चुनो, विवाह उन्हें वस्तु में बदल ही देता है। वस्तु में इससे ज़्यादा कोई हैसियत नहीं। एक बार वस्तु बनकर जी रही हूँ, मुक्ति का मार्ग खुद ही तलाशना होगा। मैं खुद को आगे इस आतंक से बचाए रखने की हिमायती हूँ। शुक्रिया आपका। स्मिता हतप्रभ, ये अचानक रोती बिसूरती हुई स्त्री को क्या हो गया? यह तो कोई और है। चेहरा दिपदिपा रहा है, तमतमाए हुए गालों पर ललछोही आभा। ऐसी ललछोही आभा चेहरे पर तब उभरती है जब हम भीतर ही भीतर कुछ तय कर लेते हैं। दृढ़ निश्चयात्मक आभा, निश्चल, निष्कलुष, निष्पाप। स्मिता ने प्रवेश द्वार पर टंगी तस्वीर को देखा और उसका चेहरा फक पड़ गया। उसे लगा मानो अब तक ध्यानावस्थ साध्वी की आंखें खुली हैं, अब खुल गई हैं। शिवांगी ने उसके फक पड़े चेहरे को गहरी निगाह से देखा, जैसे एक पागल दूसरे पागल को गहरी निगाह से देखता है। शिवांगी ने कंधे झटके, अपना मोबाइल ऑन किया और फिर से व्हाट्सएप और फेसबुक मैसेंजर डाउनलोड करने लगी, जिसे स्मिता ने डिलीट कर दिया था। ऐसा करते हुए उसके चेहरे पर अदम्य शांति थी जो दूसरों की जीवन कुंडली पढ़ने वाली स्मिता के लिए अबूझ थी। आप सभी श्रोताओं का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत आभार।